तो दोस्तो फिलाल आप देख रहे हैं देखे 25 गज में डूपलेक्स मकान मैं आपको दिखाने लेके आया हूँ देखे काफी सांदार ये मकान होने वाला है जिन भाईयों का बजट कम है उनके लिए बहुत सांदार ये प्रॉपटी होने वाली है दोस्तो 20 फिट का बना थीटी है ये टेखे जैसे आप एंटर करते हैं काफी अच्छा इस पेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा ये देखे जीनी के लेंशे काफा ऑच्छा इस पेश भी आपको मिल जाता है कोई भी सामान रखने के लीए कुछ इस तरह का आपको ये खुला-खुला आपको लगने वाला है ये देखिए बाइक पार्किंग आपको फ्रंट में मिल जाती है इसमें दोस्तों आपको एक रूम नीचे मिल जाता है ये आपका गैस्टूम आप इसको बना सकते हैं मात्र 25 गच का ये मकान है जो की दो मंजिल बना हुआ है और बहुती एकोनिमिक प्राइस आपको दोस्तो ये मिल भी जाएगा ये देखिये सिर्फ ये मकान होने वाला मैन हाइवे से पचास मीटर अंदर आपको ये प्रोपरटी मिल जाती है श हो कफी सांदावर इसपेश आपको जीने पर वी.unden के देखिए काफी अच्छा इस पेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा वास रूम में भी आगे आपको वास वेशन मिल जाएगा बीच में यह देखिए और यह आपका एक रूम मिल जाता दोस्तों यह देखिए इसी में इन्होंने एक छोटी सी किचिन भी बना रखिए यह और kitchen ये दोनों काम कर रहा है पच्चेस गज में बना हुआ है दो मंझिल का मकान है नया मकान है और काफी सांधार यह देखिए इनोंने जीने पर भी space काफी अच्छा है गंबले के बाद भी काफी अच्छा इस्पेस आपको देखने के लिए मिल जाएगा दोस्तों यह देखिए उपर से मैं ओवर्विव दिखा रहा हूँ आपको यह देखिए 25 गच के मकान में एक वास्रूम आपको उपर भी मिल जाता दोस्तों यह देखिए चोड़ तरफ से वांडरी है पिलर पे यह मकान होने वाला है आगे पीछे सम्मे फैमिली आ रही है और लेडी प्रॉपर्टी यह नगन निगम लाल कुआ गाजयवाद में आपको आती है वाड नमबर 42 में है नगन निगम के अंदर आती है यह कोलोनी बहुत ही बढ़िया बह इन भाईयों का बजट कम है छोटी सी फैमिली के लिए बहुत ही बढ़िया यह मकान होने वाला है पूरा इंडिपंडेंट यह मकान है रेडी टू मूव है नया मकान है समर से विल हम इसमें आपको लगा के दे रहे हैं किसी भी चीज़ की कोई भी कमी नहीं है 24 गंटे आप आपको हें पर मिल जाती है मैंन जो रोड है हाईवे का वह 40 फिट गा रोड है उस पर आपको पोरी मार्केट मिल जाएगी हर एक सामद आपको मिल जाता को наконец हो हर एक चीज पिट का बना हुआ रोट आपको हैं पर मिल जाता है मात्र 25 का मकार